हेलो दोस्तों, मैं पूनम आप सभी का Crave Kitchen में स्वागत करती हूँ। आज मैं hello kitty cake कैसे बनाना है वो बताऊंगी और इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना, क्योंकि आज मैं नोजल्स के बिना hello kitty cake बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए जो केक का बेस मैंने यूज किया है उसका वीडियो मैंने पहले अपलोड किया हुआ है और साथ ही मैं इजी वे से Whipped cream कैसे बनाते हैं ये भी उसी वीडियो में बताया है। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए हम केक बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम केक बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने अपने जो केक है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। मैंने उसे हाफ में कट कर लिया है। तो अब इसके ऊपर मैं डालूंगी शुगर सिरप। इस शुगर सिरप डालने की वजह से हमारा जो केक है बहुत ही मॉइस्ट रहता है। तो हम इस पर अच्छे से डाल लेते हैं और इसके ऊपर मैं अब डालूंगी आइसिंग। हमें एक लेयर यहाँ आइसिंग का बनाना है, तो यहाँ मैं पूरी तरह से इसे कवर ले, कर लेती हूँ आइसिंग से। और इसे फिर एक नाइफ के पैलेट नाइफ से हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो यहाँ मैंने एक कोट Whipped cream का लगा दिया है। तो इसके ऊपर अब हम दूसरा जो हाफ है इसका पोर्शन उसे रख देंगे। तो इस तरह से मैं इसके ऊपर हाफ बाकी का रख लेती हूँ। बराबर से उसे एडजस्ट करके उसी के ऊपर बराबर रखना है हमने। फिर से हम इसके ऊपर डालेंगे शुगर शुगर सिरप और इसके ऊपर फिर से हम Whipped cream लगाना शुरू करते हैं। इसी तरह से मैं पूरा इसे सर्कल्स बना के कवर कर लूंगी। तो यहाँ मैंने पूरी तरह से इसे आइसिंग से कवर कर लिया है। अब साइड्स में भी हम इस तरह से इसे लाइंस लगा लगा के पूरी तरह कवर कर लेंगे।
तो इस तरह से मैंने केक को पूरी तरह आइसिंग के साथ कवर कर लिया है और अब इसे हम प्लेन करना शुरू करते हैं। तो इसे घुमाते हुए हम प्लेन कर लेंगे केक को। अच्छे से आइसिंग ऊपर जो है स्प्रेड हो जाएगी और फिर साइड में भी इसी तरह से मैं इसे प्लेन कर लूंगी। अब इसे हम साइड में भी कर लेते हैं। तो इस तरह से ऊपर से मैंने इसे प्लेन कर लिया है। अब साइड से भी इसे हम नाइफ के साथ प्लेन कर लेंगे। जहां जहां हमें लगेगा कि आइसिंग कम है वहां पर हम थोड़ी सी एक्स्ट्रा आइसिंग लगा लेंगे और फिर से नाइफ से हम उसे घुमा के प्लेन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमारा केक पूरी तरह से ऊपर से और साइड से हमने पूरा प्लेन कर लिया है। तो अब इसे हम आगे डेकोरेट करते हैं। हम इसमें हेलो किटी बना रहे हैं जो बच्चों को बहुत ही पसंद है। तो यहाँ से मैं यहाँ एक लाइन बना रही हूँ Black colour के, इससे इधर से हम शुरू करेंगे और इसे लेते हुए हम जाएंगे इस तरफ। बीच में जो हमारा रह गया हम थोड़ा सा उसे जोड़ लेते हैं और उसके बाद हम Pink colour का आइसिंग बैग लेते हैं और इसके हम बाल बना लेंगे इस तरह से। हम पूरी तरह से इसे ऐसे ही भर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसे पूरा कवर कर दिया है। अब इसकी हम बना लेंगे आइस। तो आइस के लिए भी मैं ब्लैक वाला कलर यूज़ कर रही हूँ। हम यहाँ पर दो आइस बना लेंगे और उसको अंदर पूरी तरह से भर देंगे हम इस Black colour से। इसी तरह से मैं इसकी दूसरी आइस भी ऐसे ही बना लूँगी। तो यहाँ पर हमने इसकी आइस और नोज़ बना दिया है और नोज़ के बीच में ही मैं एक fondant का ऐसे पीस लेके उसे लगा रही हूँ, तो ये थोड़ा और अच्छा लगेगा। अब हम इसके जो है साइड में से इस तरह से बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसके नोज़ और इसकी ऐसे मूछें बना ली हैं। तो यहाँ पर अब मैं थोड़ा सा ये स्प्रिंकल्स जो है Pink colour के उन्हें डाल रही हूँ और एक fondant का हमने बो बना के रखा है वो भी हम इसके ऊपर लगाएंगे।
तो इस तरह सा एक fondant का बो बनाया हुआ है, उसे अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। और हमारी अब सिर्फ नीचे की आउटलाइन बाकी है, तो अब हम आउटलाइन शुरू करते हैं। इसकी अब हम आउटलाइन बना लेते हैं। तो हम यहाँ पर छोटे छोटे इस तरह से बॉल बनाएंगे। गैप रख रहे हैं क्योंकि बीच में हम बनाएंगे वाइट वाले। इसी तरह से मैं पूरे केक को कवर कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने सारा पिंक को कंप्लीट कर लिया है। तो अब हम इसमें वाइट शुरू करते हैं। तो वाइट को भी उसी तरह से हम करेंगे गैप्स के बीच में। इसी तरह से मैं वाइट से इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ हमारा hello kitty cake बन के रेडी है। आपने देखा हमने आज नोजल्स के बिना केक को डेकोरेट किया है। इजीली कोई भी इसे बना सकता है। आगे भी और कार्टून कैरेक्टर्स को इजी वे से बनाना मैं सिखाऊंगी। आपको मेरा ये आज का वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और नए वीडियोस के लिए।